जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री राधा अष्टमी महोत्सव की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस वर्ष 2022 में श्री राधा अष्टमी महोत्सव 4 सितंबर दिन रविवार को मनाया जा रहा है और आज हम आपको श्री राधा रानी जी की बड़ी सुंदर एक लीला सुना रहे हैं कि किस प्रकार कलयुग में उन्होंने अपने एक भक्त महात्मा को दर्शन देकर उसे इतना ज्ञान दिया। ये आज हम आपको लीला सुनाने जा रहे हैं। भगवान श्री कृष्ण जी की आह्लादिनी शक्ति, श्री राधा रानी जी की परम सुंदर लीलाएं जो भी कोई सुनता है उसके मन में किशोरी जी के लिए प्रेम उत्पन्न हो जाता है। और जिस भक्त के ऊपर किशोरी जी की कृपा होती है वही भगवान की लीलाओं को सुन पाता है। तो आज की ये लीला हम आपको यहाँ पर सुनाने जा रहे हैं। लगभग 30-35 वर्ष पहले की बात है, एक महात्मा थे जो कि श्री धाम वृंदावन में रहते थे। सदा श्री राधा रानी जी के नामों का जाप करना और उनकी भक्ति करना, श्री कृष्ण भगवान के मंगलमय नामों का जाप करना, उनकी भक्ति करना, सदा उनका ये नियम था। राधा रानी को श्री कृष्ण भगवान को अपना सर्वस्व मानते हैं। सदा किशोरी जी के ध्यान में मग्न रहते हैं। जहाँ कहीं श्री राधा रानी जी का नाम संकीर्तन हो रहा हो वहां पर वो महात्मा चले जाते थे। और जहां कहीं देखा कि श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा हो रही है वहीं पर जाकर वो महात्मा, वो बाबा जी श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को सुनने लगते थे। उनके मन में एक ही नियम था कि कैसे भी हो किशोरी जी के चरणों में अपना ध्यान लगाकर रखना है, भगवान श्री कृष्ण जी के चरणों में अपने मन को लगाकर रखना है। जीवन में मनुष्य का यही धर्म होता है, सर्वोच्च धर्म हम सब मनुष्यों का यही है कि भगवान के चरणों में हमारा मन सदा लगा रहना चाहिए। लेकिन कोशिश करने पर भी हमारा मन भगवान के चरणों में सदा के लिए नहीं लगता। लेकिन वो महात्मा सदा किशोरी जी के ध्यान में मग्न रहते हैं। सदा राधे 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 राधे, जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण, इस तरह श्री राधा रानी जी के परम सुंदर नामों का जाप और संकीर्तन किया करते हैं। वर्षों श्री धाम वृंदावन में रहे हैं, बरसाना में रहे हैं। वर्षों वर्षों बीत गए उन्हें श्री धाम वृंदावन में रहते हुए। राधा रानी ने कभी भी उनको कोई कष्ट नहीं आने दिया। उनका जीवन परम आनंद से पूर्ण था। सदा किशोरी जी के चरणों में ध्यान लगाकर रखना और जीवन में संसारी वस्तुओं की कोई कमी ना होना, ये भी भगवान की कृपा से होता है। उन महात्मा की कोई वैसे अधिक आवश्यकताएं नहीं थी, जो जो उन्हें चाहिए था वो उनको मिल जाता था। जैसे तैसे वो अपना जीवन यापन कर रहे थे, लेकिन राधा रानी ने उन्हें कोई भी कमी नहीं दी। लेकिन कहते हैं ना कि जब इंसान को सब कुछ प्राप्त हुआ हो तो कई बार मन और बुद्धि बिगड़ जाती है। साधारण मनुष्यों की तो बात ही क्या है, बड़े-बड़े महात्मा, सिद्ध महात्मा जनों की भी बुद्धि भी कई बार बिगड़ जाती है। तो उन महात्मा के मन में एक समय विचार आया कि वर्षों हो गए श्री धाम वृंदावन में रहते हुए, बरसाना में रहते हुए, संपूर्ण ब्रजमंडल में सब कुछ देख लिया है, वर्षों यहाँ पर रहे हैं, अब तो हरिद्वार में जाना चाहिए, हरिद्वार में बाकी जीवन व्यतीत करना चाहिए, गंगा जी के किनारे बाकी का जीवन व्यतीत हो जाए तो जीवन सफल हो जाए। आज उन महात्मा के मन में ऐसी बात आई है। श्री राधा रानी जिन महात्मा का सदा पालन करती रही हैं, वर्षों वर्ष जिनके ऊपर किशोरी जी ने कृपा की है, आज वही महात्मा मन में विचार कर रहे हैं कि आज हम श्री धाम वृंदावन को छोड़कर हरिद्वार चले जाएंगे। श्री राधा रानी जी ने देख लिया कि ये मेरा परम भक्त है और हरिद्वार को जाना चाहता है। राधा रानी सब पर कृपा करने वाली हैं। किशोरी जी ने मन ही मन मुस्कुराकर सोचा है कि मेरा परम भक्त है और यहाँ से हरिद्वार को जाना चाहता है। राधा रानी सोचने लगी हैं कि देखें आगे ये भक्त क्या करता है। तो वो महात्मा श्री धाम वृंदावन से चल पड़े हैं। जिन श्री राधा रानी जी ने उन पर इतनी कृपा की थी, आज उनको छोड़कर वो चल पड़े हैं। रेलवे स्टेशन पहुंचे और उन्होंने वहां से ट्रेन पकड़ी है। ट्रेन में सोच रहे हैं कि मैं इस दिन हरिद्वार पहुंच जाऊंगा, पहले यहां जाऊंगा फिर हरिद्वार पहुंच जाऊंगा, गंगा जी के किनारे जाकर अपना जीवन व्यतीत करूंगा, शेष जीवन हरिद्वार में मां गंगा के किनारे रहूंगा। महात्मा जी मन में यही विचार कर रहे हैं और गाड़ी के अंदर ही उन्हें ये सोचते सोचते नींद आ गई। किशोरी जी की लीला है, जैसे ही नींद आई वैसे ही किशोरी जी उनके स्वप्न में आ गई हैं कि अरे मेरे भक्त महात्मा, तू मुझे छोड़कर क्यों जा रहा है? लोग तो हरि के द्वार से हरि के घर में आते हैं और तुम तो हरि के घर में हो, भगवान श्री कृष्ण के घर में हो, श्री राधा रानी जी के अपने घर में हो, तुम घर को छोड़कर हरि के द्वार पर जाना चाहते हो। यहाँ तो तुम्हें हरि के घर में सब कुछ मिला हुआ है, मेरी कृपा से तुम्हें सब कुछ प्राप्त है, हरि के घर को छोड़कर तुम हरिद्वार को जाना चाहते हो, लेकिन ध्यान रखना वहां पर कुछ नहीं मिलेगा। हरि के घर में हो तो सब कुछ सुलभ है, मेरी कृपा सदा तुम्हारे ऊपर बनी रही है, लेकिन हरि के घर में जाओगे तो कुछ भी सुलभ नहीं होगा। लोग तो हरि के द्वार से हरि के घर में आते हैं, द्वार से ही घर में आया जाता है, कोई घर छोड़कर द्वार में नहीं जाता। आज उन महात्मा को किशोरी जी ने स्वप्न में दर्शन दिए हैं, राधा रानी ने अपने तरीके से समझाया है। आखिर किशोरी जी भी अपने भक्तों की सदा रक्षा करती हैं। भक्त चाहे गलत रास्ते पर चल पड़े, लेकिन राधा रानी तो सब कुछ देखने समझने वाली हैं। आज किशोरी जी ने उन महात्मा पर इतनी कृपा की है कि उनके स्वप्न में आकर ये सब बातें कह दी हैं। राधा रानी ने आगे स्वप्न में उन महात्मा से कहा है कि हे भक्त, हरिद्वार में गंगा जी के किनारे जाने की तुम्हारी इच्छा है, लेकिन गंगा जी कहाँ से प्रकट हुई हैं? हे भक्त, वो गंगा जी तो श्री कृष्ण जी के चरणों से प्रकट हुई हैं, भगवान के चरण कमलों से वो प्रकट हुई हैं, तो वहां पर जाकर तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ तो ठाकुर जी हैं, ठाकुर जी की लीलाएं तुम सुनते हो, मेरे चरणों में ध्यान लगाकर रखते हो, सब कुछ तुम्हें प्राप्त हुआ पड़ा है। शेष जीवन यहाँ पर बिताओ, तुम्हारे ऊपर सदा कृपा बनी रहेगी। मैं अपने भक्तों का संग कभी नहीं छोड़ सकती, इसलिए तुम्हें मैं समझाने आई हूँ। किशोरी जी इतनी बात कहकर स्वप्न में से अंतर्ध्यान हो गई हैं। महात्मा की आंखें खुली हैं और उसी क्षण वो आंखों से आंसू बहाने लगे हैं, सोचने लगे हैं कि जिन श्री राधा रानी जी ने सारा जीवन मेरे ऊपर कृपा की है, कभी एक भी दिन ऐसा मेरे जीवन में नहीं निकला कि जिस दिन मुझे कुछ खाने को ना मिला हो, जिस दिन मेरा ध्यान भगवान के चरण कमलों में ना लगा हो। श्री राधा रानी सरकार ने सब कुछ मुझे दिया है। मैं कितना स्वार्थी हो गया था, कितना निर्मोही हो गया था कि जिन प्रभु ने मेरे ऊपर इतनी कृपा की है उनका धाम छोड़कर मैं हरिद्वार जा रहा था। महात्मा ने उसी क्षण निश्चय कर लिया है कि अब जीवन भर रहना है तो श्री धाम वृंदावन में रहना है, अपना शेष जीवन किशोरी जी के चरणों में बिताना है, बरसाना में श्री राधा रानी जी के चरणों में रहना है। आज उन महात्मा ने मन में निश्चय किया है। अगला स्टेशन आते ही ट्रेन से उतरे हैं और वापस श्री धाम वृंदावन की ओर चल पड़े हैं। किशोरी जी से मिलने के लिए चल पड़े हैं, ठाकुर जी से मिलने के लिए चल पड़े हैं। बोल श्री राधा रानी सरकार की जय। युगल सरकार श्री राधा माधव भगवान की बारंबार जय हो, जय हो। कितनी कृपा की है किशोरी जी ने उन महात्मा के ऊपर कि अपने श्री धाम वृंदावन में, अपने श्री धाम बरसाना में वापस बुला लिया है। राधा रानी सदा सब पर कृपा करती हैं, जो एक बार भी उनका हो जाए वो उनको त्याग नहीं सकती हैं। अगर हम सबका मन श्री राधा कृष्ण भगवान जी के चरणों में लग जाए तो किशोरी जी सदा हम सबकी भी रक्षा करेंगी। जैसे उन महात्मा को श्री राधा रानी सरकार ने सब कुछ प्रदान किया है, उन्हें जीवन भर कोई कमी नहीं आने दी, वैसे ही श्री राधा रानी सरकार हमें भी सब कुछ प्रदान करेंगी, हमें जीवन में कोई कमी नहीं आने देंगी। हमें तो सिर्फ इतना करना है कि किशोरी जी के चरणों में अपने जीवन को लगा देना है। तो ऐसे श्री राधा रानी सरकार का जन्म उत्सव 4 सितंबर दिन रविवार को आ रहा है। तो श्री राधा अष्टमी का व्रत आप सभी रखें और दोपहर 12 बजे ये व्रत खुल जाता है। हिंदू धर्म में कोई भी ऐसा व्रत नहीं है जो कि दोपहर 12 बजे खुल जाए। सिर्फ और सिर्फ श्री राधा रानी सरकार का श्री राधा अष्टमी का व्रत ऐसा है जो दोपहर के 12 बजे खुल जाता है। तो जो भी भक्त श्री राधा अष्टमी का व्रत रखना चाहें वो हमारे चैनल पर श्री राधा अष्टमी व्रत की विधि की कथा सुन सकते हैं। श्री राधा अष्टमी व्रत की कथा भी हमारे चैनल पर डाल दी गई है और उन दोनों वीडियो के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दिए हुए हैं। आप उन दोनों कथाओं को सुने तो आपको ये मालूम हो जाएगा कि किस विधि से श्री राधा अष्टमी का व्रत रखना है। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप हमें मोबाइल नंबर पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर आप कुछ भी प्रश्न पूछ सकते हैं। हमारा नंबर सामने आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर आ रहा है। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस विशेष कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। श्री राधा कृष्ण भगवान जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री राधा अष्टमी महोत्सव की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।